रुक करते हैं अगली खबर के ओर जहाँ पर जिला मुख्याले कांगडा के समीप योल स्थित सूर्य उदे चाय टेबल ट्रस्ट का दूसरा स्थापना दिवस समरोह बुधवार को आयो जित किया गया समरों में डीसी कांगडा राकेश परजापती ने बतोर मुख्याती थी शिर्कत करते हुए कहा कि आज ट्रस्ट का दूसरा स्थापना समरोह है यह ट्रस्ट अपनी स्थापना की सैंचुरी बनाए ऐसी मेरी शुब कामनाई है इस दोरान DC कांगडा ने ट्रस्ट को जिला परशासन की उर से 51,000 रुपे की राशी देने की घोशना की ट्रस्ट के परतिनिथी सचीन शर्मा और अनुराधा द्वारा विशेश बच्चों के लिए चलाय जा रहे ट्रस्ट की सरहना करते हुए DC ने कहा कि ट्रस्ट के माध्यम से बहुत ही बहतरीन कारे किये जा रहे हैं उन्होंने ट्रस्ट द्वारा संचालित स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों के उजवल भविश्य की काम न की उन्होंने कहा कि ट्रस्ट द्वारा विशेश बच्चों को मुख्य धारा से जोडने के लिए जो परियास किये जा रहे हैं वो सही माइने में काभीले तारिफ है इस अवसर पर सूर्य उदे ट्रस्ट की परती नी थी अनुरादा शर्मा ने कहा कि नो बच्चों के साथ ट्रस्ट के तहत स्कूल शुरू किया गया था जबकि वर्तमान में 86 विशेश बच्ची हैं हमारे डिप्टी कमिशनर है अब यह भी आए हैं उनके पास समय की थोड़ी कमी की पर उन्होंने समय निकाला और हमारी फंक्शन में आई यह बहुत बड़ी बात है और हम उनके शुक्र गुज़र है आज के दिन ही हमने 2017 में जो था स्कूल खोला था स्कूल की आपनिंग की थी और नौ बच्चों के साथ आज हमारे पास 86 बच्चे हैं उसकी सेवा में नहीत रहता है और उसकी सेवा में आगे रहता है तो मुझे लगता है कि समाज हमेशा आगे बढ़ने की कोशिस करता है और यहां पर जिस प्रकार के बच्चे जो वोकेशनल ट्रेनिंग एजुकेशन यहां पर ले रहे हैं उनको मेंस्ट्रीमिंग करने का जो यहां पर बीड़ा उठाया गया है मुझे लगता है कि आने वाले वक्त में अब जैसे बताया भी हैं यहां पे कि बहुत सारे हमारे बच्चे हैं जो स्टेट में प्रथम दुती अस्तान पे रह रहे हैं तो आने वाले वक्त में ये जो बच्चे हैं जिनको कहीं न कहीं हम समाज में नकार देते हैं दिब्यांग समझ के उनको नकार देते हैं उनको मेंस्ट्रीमिंग और उनको मेंस्ट्रीमिंग आने का मौका मिलेगा और समाज ऐसे बहुत सारे उधारन से भरा हुआ है कि इस प्रकार के जो दिव्यांग बच्चे हैं हमारे उन्होंने समाज में अपनी पैट बनाई है अभी बहुत कुछ दिन पहले की बात है एक वाटसेफ एक वीडियो सर्कुलेट हो रहा था एक निकलस जेम्स करके इंसान है